अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज मैं आपको सुनाऊंगी चूंटी और कबूतर की कहानी। एक दफ़ा का जिक्र है, गर्मियों का गर्म दिन था। एक चूंटी को प्यास लगी। वो पानी की तलाश में इधर उधर फिर रही थी कि अचानक चूंटी को एक दरिया नज़र आता है। वो पानी पीने के लिए दरिया के किनारे जाती है। दरिया के किनारे पर एक पत्थर पड़ा होता है। चूंटी पानी पीने के लिए जैसे ही उस पत्थर पर चढ़ती है कि उसके पाँव फिसल जाता है और वह दरिया में गिर जाती है। पानी का बहाव ज़्यादा होने की वजह से चूंटी दरिया में तैरना शुरू कर देती है। चूंटी मदद के लिए पुकारती है, मेरी मदद करो, मेरी जान बचाओ। बेचारी चूंटी अपनी जान बचाने की कोशिश में लगी होती है। दरिया के पास ही एक कबूतर दरख्त पे बैठा ये मंजर देख रहा होता है। उसे चूंटी पे बहुत तरस आता है। वो सोचता है कि उसे चूंटी की मदद करके उसकी जान बचानी चाहिए। वो जल्दी से दरख्त से पत्तों की एक टहनी तोड़ता है और दरिया की जानिब उड़ना शुरू कर देता है। कबूतर वो पत्तों की टहनी दरिया में चूंटी के पास फेंक देता है। चूंटी जल्दी ही छलांग लगाकर उस पत्ते पर चढ़ जाती है और बाहिफाजत दरिया के किनारे आ जाती है। चूंटी अपनी जान बच जाने पर बहुत खुश होती है और वो कबूतर का शुक्रिया अदा करती है कि किस तरह उसने उसकी जान बचाई। और कबूतर भी चूंटी की जान बच जाने पर बहुत खुश होता है कि किस तरह उसकी छोटी सी मदद से चूंटी की जान बच गई। कुछ दिनों बाद वो चूंटी उस दरख्त के पास से गुजरती है जहां कबूतर का घोंसला था। चूंटी क्या देखती है कि एक शिकारी कबूतर का शिकार करने के लिए उस दरख्त की जानिब आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा होता है। कबूतर इस बात से लाइल्म होता है और बड़े मज़े से सो रहा होता है। उसको नहीं पता होता कि शिकारी उसका शिकार करने के लिए आ रहा है। ये सारा मंजर देखने के बाद चूंटी बहुत परेशान होती है। वो सोचती है कि मुझे अब कबूतर की जान बचानी चाहिए। चूंटी आहिस्ता आहिस्ता चलकर शिकारी के पास पहुंच जाती है। जैसे ही शिकारी अपनी बंदूक से कबूतर का निशाना लेने लगता है, चूंटी उसके पाँव पर काट लेती है। जैसे ही शिकारी के पाँव पे चूंटी काटती है, शिकारी का निशाना छूट जाता है और गोली की आवाज़ सुनकर कबूतर दरख्त से उड़ जाता है। शिकारी को चूंटी पर बहुत गुस्सा आता है और इस तरह कबूतर की जान बच जाती है। चूंटी बहुत खुश होती है कि उसकी मदद करने से कबूतर की जान बच गई। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या सबक मिलता है कि अगर हम नेकी करेंगे तो भलाई हमारे हिस्से में आएगी। यानी हम जब दूसरों के साथ अच्छा करेंगे तो यकीनन हमारे साथ भी अच्छा होगा।